जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए कि बालाजी के परहेज बार बार टूट जाते हैं। हम जो है मेहंदीपुर बालाजी से आते हैं और उसके बाद हमारे नियमों में जो है त्रुटि हो जाती है, टूट जाते हैं, तो उसके लिए हम क्या करें, हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा सदैव आपके ऊपर बनी रहे और मेरी माई जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जय माता की। देखिए, बाबा के परहेज बार बार टूट जाते हैं। बड़े मन में इस बात का संदेह रहता है कि ये क्यों हो रहा है, किस कारण हो रहा है। हम परहेज, जब भी हम कोई नियम करते हैं अपनी देवी देवताओं के प्रति, तो मन में मलिनता उत्पन्न हो जाती है, परहेज टूटते हैं। कई बार ऐसा हो जाता है हमारे साथ। मेहंदीपुर बालाजी जा रहे हैं, घर से कार्यक्रम करके जाते हैं, वहां पर जाते हैं, वहां से पूर्ण विश्वास से जाते हैं, वहां पर हम बालाजी की धरती पर खड़े होकर भी बोलते हैं कि मैं पूर्ण रूप से परहेज करूंगा, लेकिन परहेज बार बार टूट जाते हैं। किस चीजों का हाथ है इन पीछे, इनके पीछे क्या कारण है, क्यों ऐसा हो रहा है आपके साथ? सबसे पहली बात होती है, कुछ ऐसे चीजों का हाथ होता है, कुछ तो संकट ऐसा काम करते हैं आपके शरीर पर बैठकर। अब संकट आपके शरीर पर बैठकर कैसे काम करते हैं, उन्हें पता है कि अगर इसने 41 डेज के परहेज कर लिए, अगर इस, इसने अपने जीवन से मांस, मदिरा, दारू और प्याज लहसुन का त्याग कर दिया, तो ये सात्विक और वैष्णव हो जाएगा। जब शरीर के अंदर वैष्णव दौड़ने लग जाता है ना, तो तामसिकता प्रवेश नहीं करती है। तामसिकता प्रवेश नहीं करेगी तो शरीर शुद्ध हो जाएगा और शुद्ध होकर ये पवित्र हो जाएगा। पवित्र होने के बाद हमारा शरीर जो है, इस हमारी जो आत्मा है, हम जो प्रेत हैं, इसके ऊपर अपना जो है पूरा पकड़ नहीं बना पाएंगे, अपना अधिपति नहीं चला पाएंगे, अपना अधिकार नहीं जमा पाएंगे। तो इसलिए संकट आपके घर पर रहकर, सामने वाले के सिर पर बैठकर, आपके घर के सदस्य के सिर पर बैठकर ऐसे बुलवा देता है, क्या है परहेज, मैं नहीं करता परहेज, मेरे को तो लहसुन प्याज खाना है, मुझे तो बर्गर खाना है, मुझे तो पि-, मुझे तो पिज्जा खाना है, मेरे को तो, मैं तो लहसुन प्याज के बगैर रहूंगा ही नहीं, मैं तो दारू के बगैर रहूंगा ही नहीं।
या बाहर खा आते हैं।
तो संकट आपके घर पे इस प्रकार का कार्य करता है। दूसरी बात ये होती है कि एक भगत का मुझे फोन आया, उन्होंने कहा कि गुरुदेव मैं, मैं लहसुन प्याज खा सकता हूँ, कभी कभार हमारे सामने आ जाता है, भूल चूक से हम लहसुन प्याज खा सकते हैं। भूल चूक क्यों?
किस लिए? आप लहसुन प्याज तब तक खा रहे हो जब तक आपने अपने मन से उसको त्यागा नहीं है। क्यों? अगर हम मीट और दारू जो है उसको त्याग देते हैं, हैं और लहसुन प्याज को हम त्यागते नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि समाज में हर जगह लहसुन प्याज का जो है सेवन है। लेकिन मैंने इतना अपने गुरुदेव से सुना है कि जो अपने मन और अपनी इंद्रियों को काबू कर कर चलता है उसके ऊपर परमात्मा की दिव्य कृपा जरूर होती है, क्योंकि उसने अपनी इंद्रियों को वश में करना सीख लिया है, उसने अपनी इंद्रियों को काबू करना सीख लिया है। तो ऐसे जब हम छोटे-छोटे घर की खाने पीने की चीजों का त्याग नहीं कर सकते और परमात्मा की कृपा की आशा रखते हैं, हम चाहते हैं कि परमात्मा की कृपा हमारे शरीर पर आए, तामसिकता, क्योंकि तामसिकता अगर हमारे शरीर पर आती है तो हमारे शरीर में उग्रता उठती है, भोग विलास की क्रिया का उत्पन्न होता है, मन में विचार जो है मलिन हो जाते हैं। देखिए, हम मोबाइल चलाते हैं, मोबाइल के अंदर अगर आपके सामने ऐसा एक थंबनेल आता है कि जिसके कि यहाँ पर नहीं देखना और उस पर नंग अवस्था की कोई फोटो लगा दी जाती है, तो मैं कहता हूं कि जो व्यक्ति ये कहता है कि मैं ये, वो सबसे ज्यादा क्लिक करेंगे। क्यों? उसने अपनी तरफ आपको खींच लिया, उसकी पकड़ कितनी तरफ है, कितनी उस, उसने आपकी इंद्रियों को फेल करने की कोशिश करी। तो अपने शरीर को संकटों से बचाने के लिए अपने मन रूपी इंद्रिय पर कंट्रोल करना पड़ता है। मन रूपी इंद्रिय पर कंट्रोल कर लोगे तो आपके ऊपर बाबा की पूर्ण रूप से कृपा हो जाएगी। एक बार एक साधु महाराज थे, उनका मन करा, उसके मन, उनके मन ने गवाही दी कि मैं को जलेबी खानी चाहिए, जलेबी खानी चाहिए। तो साधु महाराज की जेब में पैसे तो थे ही नहीं, तो जलेबी कहाँ से खाते, लेकिन उनका मन में अंदर विचलता उठने की मैं जलेबी खानी है। तो साधु महाराज जी ने कहा जलेबी खानी है, और जलेबी वाले से बात करी। जलेबी वाला कहता है देखो मेरे पास जलेबी ऐसे तो मैं फ्री में दूंगा नहीं, अगर आप ये जूठे बर्तन मांज दो तो आप जलेबी खा सकते हो। अब साधु महाराज ने बर्तन मांज दिए जूठे। अब जूठे बर्तन मांजने के बाद उन्होंने जलेबी दी, पांच जलेबियां दी, पांच जलेबियां जैसे ही मुंह पे पास लाए, मन एक हमारे अंदर अच्छाई और बुराई दोनों ही वास करती है। अंदर से आवाज आई कि इस जलेबी ने मुझे लोगों के जूठे बर्तन मांजने पर मजबूर कर दिया, तो ये मेरे साथ कितनी मलिनता कर सकती है, मेरे जो मेरा मन रूपी इंद्री है वो कितनी चंचल है, कितनी विचलता है, कितनी तड़पती है, आज मैं उसको एहसास करवाता हूं। देखिए महाराज जी ने किस प्रकार से उस मन रूपी इंद्री को कंट्रोल में किया और उसको तड़पाया। जैसे उसने उस, उनको तड़पाया वैसे ही महाराज जी ने भी उस इंद्री को तड़पा दिया। उन्होंने जलेबी ली, मुंह के पास लाई, सूंघा, आनंद लिया और पैर में नीचे, पैर के नीचे रगड़ दिया। अब मन रूपी इंद्री कह रही है अरे क्या किया, ये क्या कर रहे हो आप? इसके लिए तो आपको झूठे बर्तन मांजने पड़ गए, क्या कर रहे हो आप? फिर दोबारा दूसरी जलेबी ली, फिर कह रहे अबे चार रह गई है, एक तो आपने गवा दी है, अब वो भी तोड़ के पैर के नीचे मसल दी। अब चौथी पांचवी, और रेड़ी वाला ये बात देख रहा था कि जिस मान लो जिसके लिए तुमने झूठे बर्तन मांजे, आज उस जलेबी को मन मुंह के पास ला रहे हो और नीचे घेर देते हो। तो जलेबी वाले ने सवाल पूछा कि महाराज जी आप संत महाराज हो, आप ये बताओ कि आपने ये जूठे बर्तन मांजे और इस, इस, इसको घेर दिया। उन्होंने कहा कि जो मन मलिन है, जो कपट है, वो भगवान का नहीं हो सकता, वो भगवान को प्राप्त नहीं कर सकता, वो अपने घर के ग्रह क्लेश को भी खत्म नहीं कर सकता। तो इस मन ने मुझे ऐसे कार्य करने पर मजबूर कर दिया, वो तो मेरे अंदर साधु भाव है, जो मैंने ये मन में ये नहीं माना कि मेरी जूठी मैं बर्तन साफ कर रहा हूं, मेरे अंदर से मलिनता उत्पन्न नहीं हुई, पाप नहीं उत्पन्न हुआ कि मैं तो, मेरा तो धर्म भ्रष्ट हो गया, मैं सुसाइड कर लूंगा, है मैं तो साधु हूं, मैंने झूठे बर्तन मान दिए लोगों के। तो मेरे अंदर साधु भाव है। साधु भाव तो यही दिलाता है कि अपने मन रूपी इंद्रिय पे कंट्रोल किया जाए। तो अगर हम जिस देव की पूजा कर रहे हैं, हनुमान जी महाराज की पूजा कर रहे हैं, वो तो साधु हैं। साधु संत के तुम रखवारे, वो साधु संत की हमेशा रक्षा करते हैं। अगर आपके अंदर साधु भाव उत्पन्न होता है तो हनुमान जी आपके रक्षक हैं। आप परहेज करोगे तो आपकी रक्षा करें, क्योंकि आप अपनी इंद्री को कंट्रोल करना सीख रहे हो। उस पाप रूपी इंद्री को जो आपको विचलित करती है, मन से परेशान करती है, हलचल मचाती है आपके शरीर के अंदर, आपको भटकाती है, ऐसी इंद्री को अगर आप कंट्रोल कर रहे हो तो आपके ऊपर कृपा तो आनी ही आनी।
भटकाती है।
तो ये परहेज इस प्रकार से कीजिए, अपने मन में विश्वास कर कर आप हंड्रेड परसेंट जीतोगे। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। और मैं आ रहा हूं बालाजी मार्च के एंड तक या अप्रैल की शुरुआत तक। तो बोलिए जय सीताराम।